Hello friends, welcome back to your favourite channel Study with Jenny. How are you? I hope you will fine. तो आज मैं आप लोगों के लिए मध्यकालीन इतिहास की MCQs की सीरीज़ लेके आई हूँ। I hope ये आप लोगों के लिए वीडियो बहुत पसंद आएगी। ये वीडियो लेक्चर आप लोगों के आरपीएससी कॉलेज लेक्चरर के लिए इम्पोर्टेंट है, साथ ही साथ NET- JRF के लिए, DSSSB का जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए, PGT History के लिए, K.V.S के जितने भी PGT TGT जो एग्ज़ाम होते हैं उसके लिए, और अदर जितने भी History से रिलेटेड जो Competitive एग्ज़ाम होते हैं उन सब के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, तो I request you to subscribe my channel and share my videos with your friends, तो ताकि मुझ लो मुझे क्या है आप लोगों का बहुत एक बड़ा फेवर चाहिए और आप लोग क्या है मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स से शेयर करेंगे, तभी जाकर मैं मेरी जो मेहनत है उसको सक्सेस मिल पाएगी। तो without waste time let's start video. तो आज हमारी जो वीडियो है मध्यकालीन इतिहास में हम दिल्ली सल्तनत का जो टाइम पीरियड है उसके राजनीतिक, प्रशासनिक, सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक सांस्कृतिक इतिहास की इसके अंदर बात करने वाले हैं। तो अब हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी वीडियो के अंदर टोटल ऑफ ट्वेल्व ट्वेंटी क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो वो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नीचे सूची फर्स्ट तथा सूची दो दी गई है, इन दोनों का सही ढंग से मेल बिठाकर दिए गए ऑप्शन में से सही ऑप्शन का चुनाव कीजिए। तो इसमें फर्स्ट है ए दीवान ए रिसालत। तो दीवान ए रिसालत तो सूची दो से मिलाएंगे, इसमें है धार्मिक मामलों का विभाग को दीवान ए रिसालत के नाम से जाना जाता था। दीवान ए कोही एक कृषि विभाग था जो मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा चलाया गया था। दीवान ए इंसा एक पत्राचार विभाग था और डी दीवान ए अर्ज एक सैन्य मामलों का विभाग था, मतलब ये सेना से संबंधित जो विभाग होता था उसको दीवान ए अर्ज कहा जाता था। तो यहाँ पर हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो हमारा जो राइट आंसर है उसका ऑप्शन सी है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड क्वेश्चन। तो इसके अंदर हमें एक कोटेशन दी गई है। तो according to P N Chopra Delhi सल्तनत की नेचर या प्रकृति कैसी थी? तो पी एन चोपड़ा के अनुसार जो दिल्ली सल्तनत थी उसकी प्रकृति कैसी थी? तो ए ऑप्शन है धर्मनिरपेक्ष, बी है तानाशाही, सी धर्म केंद्रित, डी प्रजातांत्रिक। तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी, धर्म केंद्रित थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन निजामुद्दीन औलिया का शिष्य नहीं था? तो इसमें हमें फोर ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से थ्री ऑप्शंस ऐसे हैं जो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, लेकिन कोई एक ऐसा है जो नहीं था। तो जो तीन उन, उनके जो शिष्य थे निजामुद्दीन औलिया के, अमीर खुसरो, जियाउद्दीन बरानी और मीर हसन देहलवी, ये सब तो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। जो हमारा इसमें राइट ऑप्शन है शेख जमाल उद्दीन, इनके जो शिष्य नहीं थे निजामुद्दीन औलिया के। तो अब हम जानेंगे कि शेख जमालुद्दीन हांसवी कौन थे। ये बाबा फरीद के शिष्य थे। अब बाबा फरीद के कौन से सेक्ट या संप्रदाय से बिलोंग करते थे? तो बाबा फरीद चिश्ती संप्रदाय से बिलोंग करते थे। बाबा फरीद का मूल नाम क्या था? फरीद उद्दीन गज ए सकर था। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? मुल्तान में हुआ था और इनकी डेथ बाबा फरीद की पंजाब में हुई थी। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव फाइव में देखते हैं, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सूफी संत बाबा फरीद के साथ अपनी पुत्री का विवाह किया था? तो ए ऑप्शन है इल्तुतमिश, बी है नसरुद्दीन महमद, सी है बलबन और डी है अलाउद्दीन मसूद शाह। तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, जो बाबा फरीद के साथ अपनी पुत्री का विवाह बलबन ने किया था। तो सुल्तान बलबन ने अपनी पुत्री, उनकी पुत्री का क्या नाम था जिसका बाबा फरीद के साथ विवाह किया? उनका नाम वुसेरा था। और बाबा फरीद चिश्ती संप्रदाय से बिलोंग करते थे। और हम देख चुके हैं जो बलबन था उसका वास्तविक या रियल नेम शेख फदर फरीद उद्दीन गज ए सकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्स, ये फिलअप्स है, को बनाने के पीछे प्रेरणा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहे। तो किसको बनाने के पीछे, किसकी प्रेरणा से प्रभावित होकर किसी ने जो बिल, एक बिल्डिंग बनवाई थी उसका क्या नाम था? तो ए है कुतुब मीनार, बी है किल, किले रे पिथौरा, सी है खुवत उल इस्लाम मस्जिद और डी है इनमें से नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ए कुतुब मीनार। तो कुतुब मीनार को किसने बनवाया था? कुतुब मीनार को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। किससे प्रे, प्रेरित होकर? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से प्रेरित होकर। और इसकी नींव तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी, लेकिन इसको पूर्ण किसने करवाया? इल्तुतमिश ने करवाया। तो जो ऐबक ने प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर इस इसका नाम क्या रखा? कुतुब मीनार रखा। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सेवन, सुम्मिलित कीजिए। प्रथम सूची के अंदर मंत्री हैं, द्वितीय सूची दी गई उसके अंदर कुछ डिपार्टमेंट्स दिए गए हैं, विभाग दिए गए हैं, उनको देखेंगे। फर्स्ट है दीवान ए विजारत। तो दीवान ए विजारत एक वित्त डिपार्टमेंट था। बी है दीवान ए रिसालत, हम पहले भी देख चुके हैं, ये एक धार्मिक विषय से रिलेटेड विभाग था। दीवान ए अर्ज, दीवान ए अर्ज क्या है? एक सैनिक भर्ती एवं संगठन से रिलेटेड विभाग था।
और डी है दीवान ए इंसा। दीवान ए इंसा राजकीय पत्राचार से रिलेटेड था। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से जो राइट आंसर है इसका वो बी ऑप्शन होगा। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। प्रथम सूची लेखक और द्वितीय सूची उसके ग्रंथ हैं। तो यहाँ पर कुछ लेखक दिए गए हैं, उनको अपने ग्रंथ से रिलेट करना। तो याह्या बिन अहमद सरहिंदी, तो उनके ग्रंथ का क्या नाम है, उन्होंने कौन सा ग्रंथ लिखा, तारीख मुबारक शाही। फिर अब्दुल्ला, अब्दुल्ला ने जो ग्रंथ लिखा तारीख है दाऊदी। थर्ड है इसामी, इसामी ने फुतू है उस उस सालातीन। और फोर है अहमद यादगार, इन्होंने लिखा है तारीख ए मुबारक शाही। तो इसमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें जो बी ऑप्शन है वो राइट होगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन। नाइन है दिल्ली के किस सुल्तान ने कृषि की दशा सुधारने के लिए दीव, दीवान ए अमर को ही जो विभाग था उसकी स्थापना की। तो मैंने बताया था कि जो दीवान ए अमर कोही की स्थापना किसने की थी, इल्तुतमिश ने, बलबन ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, फिरोज तुगलक ने। तो किसने की थी, मोहम्मद बिन तुगलक, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो दिल्ली के सुल्तान एमबीटी या मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि विस्तार एवं उसके सुधार के लिए कृषि से संबंधित एक विभाग बनाया, उसका नाम था दीवान ए अमीर कोही। और इसका जो प्रधान होता था उसका हेड को क्या है, अमीर ए कोही कहा जाता था। कृषकों को जो तकावी ऋण प्रदान किए जाते थे मोहम्मद बिन तुगलक के समय, उनको सोनधर भी कहा जाता था। और अकाल से राहत देने के लिए अकाल संहिता तैयार करवाई किसने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं टेन, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने भा-, भारत में तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में नगरीय क्रांति का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? अब यहाँ पर ऑप्शन है A I H Qureshi, B M S Ansari, C Irfan Habib और बी डी है मोहम्मद हबीब। तो इसका राइट आंसर होगा डी मोहम्मद हबीब। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस दिल्ली सुल्तान के दरबार में चंगेज खान ने अपना राजदूत भेजा था? तो ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, बी है इल्तुतमिश और सी है बलबन और डी है अलाउद्दीन खिलजी। तो इसका राइट आंसर होगा बी इल्तुतमिश। तो मंगोल शासक चंगेज खान ने दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश के दरबार में अपना राजदूत भेजा था, क्योंकि वह चाहता था कि इल्तुतमिश पर्सिया ईरान के शासक जो जलालुद्दीन मांगबरनी की सहायता नहीं करे, उसकी हेल्प नहीं करे। वह पर्सिया से भागकर आया था। कौन? जलालुद्दीन मांगबरनी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस सुल्तान ने खलीफा की उपाधि या टाइटल धारण की थी? A Sikandar Lodi, B Alauddin Khilji, C कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, डी फिरोज तुगलक। तो इसका राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स? सी, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। तो जो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी था उसका टाइम पीरियड रहा थर्टीन सिक्सटीन से लेकर थर्टीन ट्वेंटी एडी और दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था जिसने स्वयं को अपने आप को खलीफा घोषित किया था। वो कौन था? कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। क्या रीजन था? क्योंकि उसने उससे पहले जो खलीफा की जो सत्ता होती थी उसको मानने से इनकार कर दिया। यह दिल्ली का ये दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था जिसने दक्षिण के राज्य देवगिरी को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। इसने अलाउद्दीन खिलजी द्वारा स्थापित जो बाजार व्यवस्था को उन्होंने बाजार व्यवस्था को जो लागू किया था तो उसको नष्ट किसने कर दिया था? उनके बेटे कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी ने। वह विलासतापूर्ण जीवन जीता था और जो मुबारक शाह खिलजी उसके बारे में कहा जाता है कि कई बार वो अपने दरबार में नग्न अवस्था में भी आ जाया करता था। साथ ही साथ कई बार वो अपने दरबार में स्वयं स्त्रियों के वस्त्र पहनकर आता था। तो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो आप मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन इसी प्रकार से आपको मिलती रहे। और साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगी। और साथ साथ में अगर आप लोगों की कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हजार सितून महल किसने बनवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने, इल्तुतमिश ने, बलबन ने, जलालुद्दीन खिलजी ने। तो इसका राइट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। तो हजार सितून का मतलब क्या है, मीन्स क्या है? हजार स्तंभों वाला महल। इस महल का निर्माण तेरह सौ तीन ईस्वी में दिल्ली या सीरी में अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। अलाउद्दीन ने सिकंदर द्वितीय या सानी की टाइटल या उपाधि धारण की थी। दिल्ली में अलाई दरवाजा का निर्माण भी अलाउद्दीन खिलजी ने ही करवाया था। दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला दिल्ली का ये पहला सुल्तान था। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। भक्ति संत रामानंद के गुरु राघवानंद का संबंध था रुद्र संप्रदाय से, सनकादि संप्रदाय से, श्री संप्रदाय से, डी ब्रह्म संप्रदाय से। तो इसका राइट आंसर होगा जो होगा सी, श्री संप्रदाय से। तो हम देखते हैं कि जो रामानंद है उनके गुरु राघवानंद का संबंध श्री।
जो काशी के काशी के स्वामी राघवानंद के श्रीमठ में रहकर राघवानंद ने वेद, पुराण व अन्य ग्रंथों का अध्ययन किया। श्री संप्रदाय की स्थापना बारहवीं शताब्दी में रामानुज ने की थी, जो वैष्णव धर्म से संबंधित था। इनका मन विशिष्टता देवत्ववाद है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? तो फरीद था, जूना खां था, अबुल हसन था या निजामुद्दीन हसन? तो इसका राइट आंसर होगा अबुल हसन। अमीर खुसरो का मूल नाम अबुल हसन या मीन उद्दीन खुसरो था। इनका जन्म बारह सौ तिरपन ईस्वी में उत्तर प्रदेश के एटा जिला के पटियाली गांव में हुआ। इनकी मृत्यु तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में दिल्ली में हुई थी। अमीर खुसरो चिश्ती संप्रदाय के शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। उन्होंने दिल्ली के आठ सुल्तानों का शासनकाल भी देखा था। फारसी कविता का भारतीयकरण सर्वप्रथम खुसरो ने ही किया था। इनके द्वारा फारसी की प्रतिपादित नवीन शैली को सबक ए हिंदी कहा जाता था। तो ये क्या है, अमीर खुसरो से रिलेटेड जितनी भी हमें जानकारियाँ थी यहाँ पर मैंने शेयर की। नेक्स्ट है सिक्सटीन, दीवान ए रियासत का संस्थापक था मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या बलबन। तो इसका राइट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी। दीवान ए रियासत नामक विभाग की स्थापना किसने करवाई? अलाउद्दीन खिलजी ने करवाई। बाजार नियंत्रण व्यवस्था को कार्यान्वित करने के लिए, अच्छे से उसका इम्प्लीमेंट करने के, लागू करने हेतु बाजार का जो अधीक्षक होता था उसको साइना ए मंडी कहते थे। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तबकात ए नासिरी के विषय में असत्य कथन पहचाने। तो हम यहाँ पर देखेंगे, हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से हमें जो गलत ऑप्शन है वो बताना है। ए, इसमें भारत पर मंगोल आक्रमण का विवरण मिलता है। तो तबकात ए नासिरी किसने लिखी थी? मिनहाज ओज सिराज ने। यह छब्बीस तबकाएं अध्याय में विभक्त है। इसमें प्राय एक घटना की आवर्ती बार बार हुई है। यह बारह सौ साठ ईस्वी में पूर्ण हो चुकी थी। तो इसका जो गलत ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा सी, कि इसमें प्राय एक ही घटना की आवर्ती बार बार हुई है। अब हम देखेंगे तबकात नासिरी मिनहाज उद्दीन मिनहाजुद्दीन सिराज द्वारा रचित है। इसमें मोहम्मद गोरी के की भारत विजय तथा तुर्की सल्तनत के आरंभिक इतिहास की लगभग बारह सौ छह ईस्वी तक की जानकारी मिलती है। यह कृति गुलाम वंश के शासक नसीरुद्दीन मोहम्मद को समर्पित है। इसमें कितने अध्याय हैं? अध्याय तबके या अध्याय छब्बीस इसके अंदर तबके या अध्याय हैं। अब अपना एटीन क्वेश्चन देखते हैं, उश्र क्या था?
तो ए मुसलमानों से लिया जाने वाला जो भूमि कर था उसको उश्र कहते हैं। बी हिंदुओं में लिया जाने वाला भूमि कर, मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर, डी युद्ध की लूट का वन अपॉइंट फाइववा भाग राज्य का हिस्सा। तो इसका राइट आंसर होगा कि उश्र मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि टैक्स था। तो हम आगे देखते हैं कि जकात क्या था। तो मुसलमानों की आय पर लगने वाला धार्मिक कर था जिसको जकात कहते थे। खुमस युद्ध में लूटे गए धन पर लगने वाला जो टैक्स था वो खुमस कहलाता था। और लास्ट है जजिया, गैर मुसलमानों पर लगने वाला कर होता था उसको जजिया कहते थे। तो हम उर्स के बारे में और जान लेते हैं कि उर्स है ये क्या मुसलमानों से लिया जाने वाला एक भूमि कर था, लैंड टैक्स था, जिस पर क्या है जो नेचुरल रिसोर्सेज के द्वारा इरिगेशन या सिंचाई होती थी वहाँ से पैदावार का दस प्रतिशत तथा जो आर्टिफिशियल रिसोर्सेज होते थे उनके द्वारा जो खेतों में सिंचाई की जाती थी वहाँ से फाइव परसेंट भाग टैक्स के रूप में वसूला जाता था। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नाइनटीन, लाख बख्श फिलअप्स के लिए पदवी थी। तो लाख बख्श किसको कहा जाता था? ए ऐबक को, बी बलबन को, सी इल्तुतमिश को, डी जलालुद्दीन याकूत को। तो इसका राइट आंसर होगा वो ए होगा, ऐबक को। अब ऐबक को लाख बख्श क्यों कहा जाता था? तो उसके पीछे क्या रीजन था कि उसे लाख लाखों दान देने के लिए इस पदवी के से जाना जाता था। इसके अलावा जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उनको कुरान खा, पील बख्श, हातिम सेकंड के नाम से भी जाना जाता था। इस प्रकार की उनको और भी टाइटल्स दी गई थी। हमारा लास्ट और फाइनल क्वेश्चन है ट्वेंटी, सुल्तानों के काल में किसने इक्ता पद्धति को प्रारंभ किया था? तो A Iltutmish, B Balban, C Alauddin Khilji, D Firoz Shah Tughlaq. तो इसका ए ऑप्शन राइट आंसर है। इल्तुतमिश ने क्या है इक्ता पद्धति को सल्तनत पीरियड में शुरू किया था। तो प्रशासनिक रूप से इक्ता की स्थापना इल्तुतमिश द्वारा की गई थी और इक्ता जो वर्ड है एक अरबी का वर्ड है जिसका मीन्स होता है लैंड। इक्ता का प्रशासन मुक्ता के अधीन था। तो अब आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड्स मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। और till then bye, stay home, stay safe. Thanks for watching my video.